भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन जिसकी शुरुवात आप देख सकते यह एतिहास एक पल जिसके साक्षी हम बन रहे हैं इसे हरी जन्री दिखाएंगे अभी कुछी मिन्टों में पधान मंत्री नरेंद्र मूदी और इसके साथ ही कुछी देर में भारत गौलफ काशी जो ट जब हम बात करते हैं कि एक एकस्पीजेंस यात्रा का सुगम बनाता हुआ आप देख सेएंगे पधान मंत्री वंदे भारत एक्सप्रेस को पाचवी ट्वेन दक्षिन भारत के लिए जंडी दिखाते हुए वंदे भारत एक्सप्रेस देश की पाचवी दक्षिन महाथ की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखाते हुए धार मंत्री नरेंदर मोडी चैन्नाई बैंगलोरू मैफूर की जो कनेक्टिविटी है आप देखिए रिल मंत्री एश्वनी वेश्ण भी वहां मौजूद है तो कनेक्टि अधि एक मद्बूत तस्वीर आप देख सकते हैं वंदे भारत चल पड़ी है देश की पांच मी दक्षिन भारत की पहली ट्रेंग वंदे भारत जिसे हरी जनी दिखाए प्धामिंट्री नरेंदर मोडी ने साथ उनके मौजूद थे विल मंत्री अश्वनी वेश्ण वेश एक स्पेसिल ट्रेंग को प्धामिंट्री ने दिखाई है हरी जनी यात्रा का एक ऐसा अनुभव जो साफ तोर पर ये दर्शा आता है कही न कही भारत का कद जब हम कनेक्टिविटी के लिहास से बात करते हैं मौडरन ट्रेंज की बात करते हैं उसमें लगातार बढ़ता और ये जो तमाम बंदे भारत ट्रेंज है जानी जाती है अपनी स्पीड के लिए तो खास तोर पर यात्रा को आराम दायक और गतिशील बनाने के लिए बंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जनी दिखाई पुधार मंत्री ने दिर्मोदी ने तो आयर सिटी की तरफ से सरकार की तरफ से मेक इंडिया का जो अभ्यान है उसे मजबूती दी जा रही है वंदे भारत ट्रेंज मेक इंडिया की काम्याबी का एक बहतरीन उधारन है और वो बहतरीन उधारन इसलिए क्योंकि जब भी हम किसी भी राज्यक तक पहुंचने की बात करते हैं कनेक्टिविटी बह से इस तरह की ट्रेन जो है जो है जो से सबसे एहम वंदे भारत ट्रेन देश की जो पहरी थी वो पंद्रा सरवरी को चलाई गई दिली कानपूर वार्णसी के रूट पर और ये पांच मी है जिसे पधान दंतुरी ने जहन्डी दिखाई है और मेकर इंडिया काम्याबी का बहतरीन उधारन चैन्नई मैसूर वंदेभात का ट्रायल रन जो था मैंने आपको बताया कि चैन्नई के एमजी रामचंडरन स्टेशन से शुरू हुआ इसका जो ट्रायल रन का वीडियो है उसे भी ट्रूटर पर पोस्ट किया गया था तो ये ट्रेन जो है किस तरह से यात कातार आत्म निर्भरता के साथ मिकिन इंडिया के इस मिशन को और जादा मजबूत करती हुई और जिस तरहां से प्रधान मंतरी ने 15 अगस 2021 के गर बात करें तो लालकले की प्राचीर से ये ऐलान किया था कि अगले साल तक सरकार की यह उचना है कि 75 शेरों को सेमी हाई स्प तरीके से अपने कारे को सरकार करती हुई प्रतिबत्ता के साथ और वंदे भारत के बारे में देख पारे हैं तस्मीरें आप अश्मनी वैश्णम बताते हैं वर हमने कई बार देखा कि खुद पधान मंतुरी ने भी इस तरह ट्रेन में सफर करकी जो तमाम वहाँ उसको बनाने वाले लोग हैं उनसे भी उनके अनुभव साजा किये होएं हैं जो उसमें यात्रा करते हैं उनसे भी उनके अनुभव साजा किये होएं हैं तो रेलवे बोर्ड सरकार इसी योशनापर की भई 75 से जादा ट्रेंज चलाई जाएंगी जोड़ा जाएगा एक राज़े से दूसरे राज़े को इस पर तेजी से रेलवे बोर्ड काम कर रहा है त्वरित कारवाई कर रहा है आप देख सकते हैं और ये दूसरा करनाट का भा आज का दिन काफी एहम करनाट का वासियों के लिए कि कैसे भारत गौरफ दर्शन के अंतरगत इसे चलाया गया और ये बानगी है उस संस्कृति को उस अभेटा को उस लोग का संस्कृति को आपस में जोड़ते हुए कैसे सीधे दक्षिन से काशी तक का सफर भारत गौरफ काशी दर्शन इस ट्रेन की वज़ा से और इसे भी पधानमंत्री हारी जंडी दिखाते हुए तो कैसे खास तोर पर जब हम बात कर रहे हैं अभी हमने बात की वंदे भारत एक्स्पिस के बारे में और वहीं अब करनाट का भारत गौरफ काशी दर्शन के इस एक भारत शुरेश भारत के इस अनुभव को और चरितार्थ करेगी ये करनाट का भारत गौरफ काशी दर्शन ट्रेन जो सीथा आपको दक्षिन भारत प्तामंत्री नारी जंडी दिखाई करनाट का भारत गौरफ काशी दर्शन को और ये हरी जंडी दिखाना इस बात का प्रतीक है कि आर्थिक प्रगरती के और साथी साथ कनेक्टिविटी के पत पर चलती हुए करणाठ का भारत गौरव काशी दर्शन जहां आप दक्षिन भारत से सीधे चलते हैं काशी की तरफ। दक्षिन भारत के दौरे परेपदार मंद्फटी और हरी जनी दिखाते हुए करनाठ का भारत गौरव काशी दर्शन को देखे दक्षिन भारत से सीधा आपको काशी के घाटों तक काशी के दर्शन और गौरव यात्रा पर एक उस अस्वरनिये अनुभव पर लेकर चलेगी यह ट्रेन जिसका अंदाजा लगाना हम यहीं से सोच सकते हैं कि आपको तमाम वो नजारे देखने को मिलेंगे जिस सरह से इसे तयार किया गया है तो आज का दिन काफी एहम करनाटक वासियों के लिए एक उन्हें चैन्नाई मैसूर वंदे भारत एक्सपेस उसे पधार मंत्री नहीं जनी दिखाई वो मिली और दूसरा काशी दर्शन के अगर बात करें तो उस लिहाज से केसीर इन्वेसेशन से भारत गौरव काशी यात भारत गौरव काशी यात्रा यानि की कैसे भारत के गौरव को प्रति बिन्वित करती हुई ये ट्रेन उसकी संस्कुरिती और उसकी मिट्टी के खुश्बू से तमाम दुदक्षिन वासी हैं जिनको आप समझ सकते हैं कि उत्तर दक्षिन इसीरे कहा जाता है कि दूर है उस हम कह सकते हैं रोमांचक उत्साहित और एक हमेशा की तरह याद रखने का पल उनके लिए होगा भारत गौरव योजना अब भारत गौरव योजना के तहट जो है इस ट्रेन को चलाया गया है ताकि भारत के उन तमाम जगाहों पर जहां से संस्कुरिती की मिट्टी की और भारत गौरव जो ये हम कह सकते हैं ट्रेन है कही ना कहीं ये इस बात का भी ऐसास कराती है जब हम भारत के विभिन उन संस्कुरित केंद्रों का दिक्र करते हैं जिन से हमारा जुडाव जिन से हमारा लगाव कही ना कहीं इस बात को दर्शाता है कि भारत के भले ही जगलग भाषच्णाई है, हम ऐते हैं मूल भावना एक ही है, companion एक भारत की उस मूल भावना के बात करें इसको चरितार्ति करती कि यह ट्रेन तो काशी विश्वनात की अगर बात की जाए तो हमने देखा काशी विश्वनात से जगनाथ पुरी तक चलेगी भारत गौर्फ टूर्स ट्रेन और